नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel Desh ki Saan Hamare kisan में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। किसान साथियों, बहुत सारे किसान भाइयों ने सोयाबीन बेच दिया है और बहुत सारे हमारे किसान भाइयों ने सोयाबीन को अभी तक रोक कर रखा है, अच्छी तेजी की उम्मीद में रोक कर रखा है, जबकि सोयाबीन का भाव 5000 से 6000 के बीच में ही रेगुलर चलता रह रहा है। और इसकी जानकारी हमने वीडियो के माध्यम से भाव भविष्य की जो वीडियो हमने डाली थी उसमें भी बता दी थी कि सोयाबीन बावन सौ रुपये से 6000 के आसपास ही चलता रहेगा। आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आप वह भी चैनल पर जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक के माध्यम से देख सकते हो। तो ये तो बात हो गई पुरानी। अब बात करें कि वर्तमान में भाव क्या चल रहा है, तो सोयाबीन की जो बिजवारा क्वालिटी की जो सोयाबीन है उसका कोई भाव नहीं है, वह पैंसठ सौ से सात हज़ार रुपये, सात हज़ार दो सौ रुपये और जो ग्यारह पैंतीस आर वी एस सोयाबीन है वह आठ हज़ार रुपये तक भी बिक रही है, वो कोई भाव नहीं होता है। हम अगर सामान्य जो सोयाबीन होती है उसकी बात करें तो उसका पचपन सौ रुपये तक का अभी ऊपर में बाजार रह गया है। जो एवरेज क्वालिटी की सोयाबीन है वह तिरपन सौ से चौपन सौ रुपये जा रही है, जिसमें हल्की मिट्टी और दागी दाना मिक्स हो पाँच हज़ार से बावन सौ तक जा रही है और जिसमें दाल और मिट्टी ज़्यादा मिक्स हो वह पैंतालीस सौ से अड़तालीस सौ और पाँच हज़ार रुपये तक के बीच में ही जा रही है। यह वर्तमान सोयाबीन के भाव है। अब इनमें आगे जाकर सुधार होगा या नहीं होगा, अभी वर्तमान में भाव क्यों टूटे हैं, अभी दो सौ से तीन सौ रुपये की नरमी आई है, उसके पीछे क्या कारण है, उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो आप पूरी जानकारी के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें। वीडियो पसंद आए, जानकारी पसंद आए, हमारी मेहनत पसंद आए तो आपका प्यार हम तक लाइक के रूप में जरूर पहुंचाए और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक यह महत्वपूर्ण जानकारी पहुंचाने के लिए आप व्हाट्सअप, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शेयर भी जरूर करें, जिससे वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े हर एक मुद्दे की जानकारी को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी डालेंगे वह बिना देरी के आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच जाएगी। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान साथियों, हमने पूर्व में भाव भविष्य की जानकारी आपको दे दी थी, उसी अनुसार अभी भाव भविष्य चल रहा है, भाव राव चल रहा है, हमने वर्तमान का भाव भी आपको बता दिया है। अब बात करें कि दो सौ से तीन सौ रुपए की अभी नरमी क्यों आई है, क्योंकि पिछले दिनों हमने देखा था जो प्लांट के भाव भी आपको बता रहे हैं हम लगातार, उसमें अट्ठावन सौ रुपये और उनसाठ सौ रुपये तक सोयाबीन की जो सामान्य वेराइटियां हैं वह पहुंच चुकी थी, सामान्य भाव पहुंच चुके थे, पर अभी ऊपर में वर्तमान में पचपन सौ रुपये रह गए हैं। तो इसके पीछे मंदी का क्या कारण है? किसान साथियों, मंदी का सबसे बड़ा कारण है अर्जेंटीना में बारिश होना, क्योंकि कुछ दिनों पहले अर्जेंटीना में जो फसल है सोयाबीन की वह मुरझा रही थी, वहां पर बारिश की कुछ क्षेत्रों में काफ़ी ज़्यादा कमी थी और फसल का उत्पादन होना काफ़ी कम अनुमान लगाया जा रहा था, जबकि पिछले सप्ताह वहां पर अच्छी बारिश देखने को मिली, जिसके कारण अनुमान बदल गए, आंकड़े बदल गए और सर्वे के अनुसार वहां का उत्पादन बढ़ता हुआ देखता दिख रहा है। उस अनुसार जो सौदे हो रहे हैं उनमें हमें नरमी देखने को मिली और विदेशी बाजार में नरमी के कारण भारतीय बाजारों में हमें, हमें सुस्ती वाला देखने को मिला और लेवाल पीछे खिसकते हुए देखने को मिले। तो उस कारण से भी जो है सोयाबीन के भाव में हमें 200 से 300 रुपए की नरमी देखने को मिली और सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण कारण इसे हम मान सकते हैं। अब दूसरे कारण की बात करें तो दूसरा कारण है ब्राजील में सोयाबीन की कटाई प्रारंभ होना, क्योंकि ब्राजील में सोयाबीन की कटाई का समय अभी चल रहा है और 5 से 7 परसेंट सोयाबीन अभी कट चुकी है और आगामी दिनों में अच्छी तरीके से वहां पर सोयाबीन की कटाई या सीजन चालू होने वाली है। तो वहां का जो उत्पादन आ रहा है उसके आंकड़े आ रहे हैं, उसके अनुसार अंतर्राष्ट्रीय बाजार को उम्मीद है कि वहां का उत्पादन अच्छा रहेगा और वहां से जो है आपूर्ति ज़्यादा मात्रा में हो सकती है। तो उस कारण से भी सोयाबीन के भाव पर प्रभाव पड़ा है और 100 से 150 से 200 रुपए की नरमी वहां के कारण भी आती हुई हमें देखने को मिली है, क्योंकि जो चीन के साथ साथ बड़े जो खरीदार देश हैं सोयाबीन तेल के, वो ब्राज़ील और अर्जेंटीना से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में तेल खरीदते हैं, सोया का सोयाबीन का आयात करते हैं। तो वहाँ पर अगर उत्पादन अच्छा रहता है, बारिश अच्छी रहती है, तो उसका प्रभाव अंतर्राष्ट्रीय मार्केट पर पड़ता है और भारतीय बाजार पूरी तरीके से अंतर्राष्ट्रीय बाजार पर चलता है। अंतर्राष्ट्रीय या विदेशी बाजार की हलचल जो होती है उसका इम्पैक्ट या प्रभाव भारतीय सोयाबीन के बाजार पर या तिलहन के बाजार पर जरूर देखने को मिलता है। तो ये दूसरा कारण है कि सोयाबीन की कटाई ब्राजील में स्टार्ट हो चुकी है और वहां पर जो कटाई का जो आंकड़ा आ रहा है वो अच्छा आ रहा है, उसके कारण जो है बाजार में कुछ सुस्ती आती हुई देखने को मिल रही है। दूसरा कारण है चीन में कोरोना का प्रकोप ज़्यादा बढ़ना, क्योंकि चीन एक सोयाबीन का बहुत ही ज़्यादा खरीदार देश है, आयातक देश है और वहाँ पर जो कोरोना की जो स्थिति है या कोविड की जो संभावना है वहाँ पर बढ़ रही है, बाज़ारों में ज़्यादा हलचल है और बाज़ार जो है वह वहाँ पर कम खुल रहे हैं, लॉकडाउन की स्थितियाँ लगने की संभावना है और कुछ जगह लगे हुए हैं, उस कारण से भी वहाँ पर सोयाबीन का आयात कुछ कम मात्रा में देखने को मिला और वहाँ के बाजार सुस्त पड़े हुए हैं, उसकी वजह से भी सोयाबीन का आयात विदेशों से वहाँ पर कम हो रहा है, जिससे कि आपूर्ति जो है वह वहाँ पर कम हो पा रही है, उसकी वजह से जो है मांग जो है पूर्ति की अपेक्षा कम हो गई है। तो उसकी तुलना में भी भारतीय या विदेशी बाजारों का इम्पैक्ट काफ़ी ज़्यादा पड़ा है और विदेशी बाजार में मांग की कमी देखने के कारण भारतीय बाजारों में भी कमी देखने को मिली है और 200 से 300 रुपए की जो मद्दी आई है उसमें एक इसका भी अहम रोल हम मान सकते हैं। चौथे कारण की बात करें तो चौथा कारण है एक तरफा बिकवाली, क्योंकि काफ़ी लंबे समय तक स्टॉकिस्टों ने दम भरा, सोयाबीन को खरीदा और एक ही लेवल पर सोयाबीन जो है रह रही है, उसकी तुलना में जो अन्य इन्वेस्टमेंट किए थे उन्होंने, जैसे कि सोने पर किया था या जो गोल्ड या सिल्वर पर किया था, उसमें उन्हें ज़्यादा मुनाफा निकलता हुआ दिख रहा है और सोयाबीन में उनकी पूंजी वहीं पर अटकी हुई दिखती हुई दिख रही है। तो उसकी तुलना में उनका रुझान सोने चांदी की ओर बढ़ा है, क्योंकि अभी पिछले दिनों हमने देखा था कि सोने की कीमत बढ़ी थी, चांदी की कीमत बढ़ी थी, जबकि सोयाबीन की कीमत वहीं के वहीं अटकी हुई थी। तो उन्होंने उनका सब्र भी अब टूट चुका है। स्टॉकिस्ट भाइयों को ब्याज की मार लग रही है, गोदाम में रख रखा है तो उनकी मार लग रही है, किराया भाड़ा लग रहा है, उसकी अपेक्षा इसमें कोई भी तेजी, विशेष तेजी मंदी नहीं आ पाई है, जिससे कि उनका जो खर्च लग रहा है वह भी निकल पाए। तो उन्होंने भी बिकवाली को जोर दिया है और एक तरफा मार्केट में बिकवाली के कारण भी मार्केट में आपूर्ति मांग की अपेक्षा बढ़ गई और हमें 200 से 300 रुपए की यह मंदी देखने को मिली। किसान साथियों, ये तो तीन से चार कारण हो गए कि मंदी क्यों आई, अभी वर्तमान में भाव क्या चल रहे हैं और विदेशी बाजारों में के कौन कौन से कारण भारतीय बाजारों को प्रभावित कर रहे हैं उनकी बात। अब अगर हम बात करें कि आगे क्या संभावना लग रही है, आगे जाकर और क्या सोयाबीन के भाव में तेजी आ सकती है, मंदी आ तक सकती है, यही कारण रहेंगे। तो किसान साथियों, सरकार की नीतियाँ और विदेशी बाजार काफ़ी ज़्यादा सोयाबीन के भाव पर प्रभाव डालते हैं, इसलिए एक सटीक आंकड़ा दे पाना तो काफ़ी मुश्किल है। पर हमारा जो चैनल है वह काफ़ी ज़्यादा आंकड़ों पर विश्लेषण करने के बाद, काफ़ी जगहों से खबरें निकालने के बाद में किसानों के पास जानकारी भेजता है। तो उसके अनुसार हम कह सकते हैं कि आगामी दिनों में एक बार वापस से बाजार सामान्य होंगे और जो बाजार टूटे हैं वह वापस से तेज हो जाएंगे। पर उसमें आपको अब ज़्यादा लालच नहीं करना है, क्योंकि काफ़ी समय हो चुका है किसान साथियों। वो तो उस जो तेज़ी जैसे ही आपको मिलती रहे उसमें आपको सोयाबीन का विक्रय करते रहना है। जैसी आपकी आवश्यकता हो, जैसा बाजार हो और उस अनुसार आपकी ज़रूरत जैसे जैसे आपको लगे उस हिसाब से आपको थोड़ी थोड़ी मात्रा में सोयाबीन बेचते रहना है। जैसे आपके पास 400 क्विंटल सोयाबीन है तो उसमें से आपको 100-100 क्विंटल जो है अलग अलग माह में या अलग अलग सप्ताह में हर तेजी के हिसाब से आपको निकालना है। सारा माल रोक कर भी नहीं रखना है तो सारा माल आपको एक साथ भी नहीं बेचना है, जिससे कि जो है लेवाली और आपूर्ति मांग का संतुलन बना रहेगा और सभी तेजी का आपको लाभ मिलता रहेगा। बाकी आपको यही सलाह है कि बाजार जो टूटे हैं वह वापस से बढ़ेंगे एक बार जरूर। और भी जो है अर्जेंटीना, ब्राजील और अन्य देशों की जो सोयाबीन क्रॉप है उनके आंकड़े बदलते रहेंगे, उसके अनुसार तेजी मंदी आती रहेगी। तो आपको यही सलाह है कि आप ज़्यादा लालच ना करें और थोड़ी थोड़ी मात्रा में जैसे भी तेजी मिले आप सोयाबीन का विक्रय करते रहें और अपनी ज़रूरत की पूर्ति करते रहे। तो किसान साथियों, यह थी जानकारी सोयाबीन भाव भविष्य की, वर्तमान भाव की और भाव क्यों टूटे उसकी जानकारी। आपको जानकारी कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। अगर आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो वह भी कमेंट में जरूर लिखें, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक हम पहुंचाने का प्रयास करेंगे। अगर जानकारी को आपने पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। और चैनल पर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित, सोयाबीन, गेहूं, चना, अलसी, सरसों, मटर की खेती, भाव भविष्य, भंडारण तक की सभी जानकारी हमने डाल रखी है। आप वह भी जाकर देखें, उन्हें भी लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके पास कितना सोयाबीन बचा है, कितना बेच दिया है, किस भाव पर बेचा है, वह भी कमेंट में जरूर बताएं, जिससे सभी किसान भाइयों का जो है एक निष्कर्ष निकल कर आ सके, आंकड़ा साफ निकल कर आ सके। तो किसान साथियों, फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।